हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आज की क्लास में फिर से स्वागत है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। आज की क्लास में हम करने वाले जेके जीएस का practice set. इसमें हम डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं, तो आप क्लास को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है तो क्लास को लाइक भी कीजिए। और आइए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। हमारा आज का पहला क्वेश्चन देखिए और इसका आंसर बताइए। ये क्वेश्चन जो है हम बिल्कुल एग्जाम के पैटर्न पर ही लाते हैं। आप अगर पूरी क्लास देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। इन्हीं में से आपकी एग्जाम में आपको क्वेश्चन जरूर देखने का मिलेगा। तो इस practice set से जुड़िए और जब तक कि आपका एग्जाम नहीं हो जाता इसको लगाते रहिए, आपको ये पूरा डिटेल में मिलेगा। शुरू से लेकर इसमें हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो देखिए इसका आंसर बताइए और इसके बारे में आपको जो भी एक्स्ट्रा पॉइंट पता हो तो वो आप कमेंट में लिख दीजिए। आप अगर कमेंट में लिखते हो तो वो चीजें आपके दिमाग में बैठ जाती है, उनको आप फिर कभी नहीं भूलते। तो कमेंट कीजिए, कमेंट करने से चीजें आपको याद रहेगी। तो इसका आंसर बताइए क्या होगा इसका आंसर। क्वेश्चन देखिए, उगते सूर्य की भूमि किस देश को कहा जाता है? तो कौन से देश को उगते सूर्य की भूमि कहा जाता है? तो कौन सा है? ऑप्शन देखिए, A Bharat, B Arunachal Pradesh, C Japan और डी इंडोनेशिया। तो उगते सूर्य की भूमि किस देश को कहा जाता है? क्या पूछा है? देश पूछा है। तो उगते सूर्य की भूमि है वो किस देश को कहा जाता है? आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। क्या होगा इसका आंसर? ये है जापान। किसको कहा जाता है? उगते सूर्य की भूमि है ये जापान को कहा जाता है। और जापान की राजधानी क्या है? क्या है जापान की राजधानी? यहाँ की राजधानी टोक्यो है। और जापान की मुद्रा क्या है? तो जापान की मुद्रा है येन है। क्या है जापान की मुद्रा? येन है। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? तो आपको देशों के प्रधानमंत्री, राजधानियां, मुद्रा, ये बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए। ये एग्जाम में पूछता एग्जामिनर। तो यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? ये है फूमियो किशिदा। कौन है? फूमियो किशिदा है वो जापान के वर्तमान प्रधानमंत्री है। तो राजधानी क्या हुई जापान की? टोक्यो है। मुद्रा कौन सी है? येन है। और वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? फूमियो किशिदा यहाँ के वर्तमान में प्रधानमंत्री है और इसको उगते सूर्य की भूमि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका आंसर बताइए। इसका आंसर भी आप सबको पता होगा, इजी क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कमेंट करके बताइए। और इसके बारे में, इसके अलावा आपको जो भी बेसिक पॉइंट पता हो वो भी आप कमेंट में लिख सकते हो। तो इसका आंसर क्या होगा बताइए, क्या है क्वेश्चन में दे रखा है।
भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? तो भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? ऑप्शन देखिए और इसका आंसर बताइए। ए चार मीनार, बी है झूलता मीनार, सी है शहीद मीनार और डी है कुतुब मीनार। तो भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? तो इसका आंसर क्या होगा? जल्दी से आंसर कमेंट करके बताइए। भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? तो इसका आंसर क्या होगा? ये है कुतुब मीनार। कौन सी है? कुतुब मीनार है जो भारत की सबसे ऊंची मीनार है। कितनी है इसकी ऊंचाई? 72.6 कुछ है, 73 के आसपास। और इसका निर्माण है वो शुरू किसने करवाया था? किसने करवाया था? ये करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किन्होंने करवाया था? निर्माण जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू करवाया था और इसको पूरा किसने करवाया निर्माण को? इल्तुतमिश ने इसके निर्माण को पूरा करवाया था। दोनों याद रखने हैं, किसने शुरू करवाया और किसने पूरा करवाया। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार निर्माण है वो शुरू करवाया ग्यारह सौ निन्यानवे में और ये है निर्माण पूरा कब हुआ? इल्तुतमिश के द्वारा 1200 ईस्वी में इसका निर्माण कार्य है वो पूरा हुआ। कब से? ये हुआ था ग्यारह सौ तिरानवे से 1200 के बीच में इसका निर्माण कार्य पूरा करवाया गया था। तो कुतुब कुतुब मीनार है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये है दिल्ली में। कहाँ पर है? दिल्ली के महरौली में है। कहाँ पे है कुतुब मीनार? दिल्ली के महरौली में स्थित है और इसका निर्माण जो इसको शुरू करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू करवाया था और इसका निर्माण कार्य पूरा किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने इसका निर्माण कार्य पूरा करवाया था। ये पांच मंजिला इमारत है जो कि दिल्ली के महरौली में स्थित है। ये हुआ कुतुब मीनार से एक्स्ट्रा पॉइंट्स। इसके अलावा देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इसका आंसर बताइए। तो ये देखिए क्वेश्चन में क्या दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा एस आकार का महासागर है? तो इनमें से कौन सा ऐसा महासागर है जिसका आकार कैसा है? अंग्रेजी की जो अक्षर है एस है, इसके जैसा है। तो किसका है इनमें से? ए देखिए प्रशांत महासागर, बी है अटलांटिक महासागर, सी है हिंद महासागर और डी है आर्कटिक महासागर। तो कौन से महासागर का आकार है वो अंग्रेजी के अक्षर एस के जैसा है? तो इसका आंसर क्या होगा? ये है अटलांटिक महासागर का। किसका है? अटलांटिक महासागर का आकार है वो है एस आकार का। और देखिए विश्व में कितने महासागर है? पांच महासागर है। वो कौन कौन से हैं देख लीजिए, इनका क्रम भी देख लीजिए। तो देखिए ये है प्रशांत महासागर यानी पैसिफिक ओशियन। कैसा है ये? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है। कैसा है? सबसे बड़ा है। ये विशालतम है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा प्रशांत महासागर है। उसके बाद में सेकंड है अटलांटिक महासागर। इनका क्रम याद कर लीजिए, अटलांटिक महासागर है। थर्ड पर है हिंद महासागर। कैसा है?
हिंद महासागर है, इसका नाम है किस पे पड़ा है? हिंदुस्तान के नाम पर, अपने इंडिया के नाम पर जो है हिंदुस्तान के नाम से इसका नाम लिया गया। हिंद महासागर एक ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम से पड़ा है। इसके बाद में फोर्थ देखिए, आर्कटिक महासागर कौन सा है? फोर्थ पे आर्कटिक महासागर है। और जो फिफ्थ है वो कौन सा है? अंटार्कटिक महासागर या दक्षिणी महासागर। तो ये पांच महासागर है, इनका क्रम देख लीजिए, पूछा जा सकता है। सबसे बड़ा कौन सा है? प्रशांत महासागर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे विशाल कौन सा है? प्रशांत महासागर या पैसिफिक ओशियन है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, इसका आंसर बताइए। ये क्वेश्चन भी आपने देखा होगा एग्जाम में, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट होता है। ऐसे क्वेश्चन भी है जो बार बार रिपीट होते हैं, जिनके एग्जाम में आने की ज्यादा चांसेस है, उनको भी हमने इस क्लास में कवर किए हैं। इसके अलावा current affairs के क्वेश्चन है वो भी हम करवाते हैं, तो आप इन क्लासों से जुड़िए, आपको जीके, जीएस और current affairs तीनों एक साथ में मिलेगी। जितना ज्यादा कवर हो सके वो हम एग्जाम से पहले पहले कवर कराएंगे। इसके अलावा थ्योरी क्लासें भी हम अपलोड कर रहे हैं। history की हमने सारी क्लासें डाल दी है यूट्यूब पे, आप playlist में जाके चेक कर सकते हो। इसके अलावा अभी polity की क्लासें चल रही है, तो आप वो क्लासें भी जरूर देखिए। तो इसका आंसर बताइए, क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन पढ़िए और जल्दी से आंसर कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन में दे रखा है, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना कहाँ खोला था? ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना कौन से स्थान पर खोला था? तो देखिए, ए आगरा में, बी कर्नाटक में, सी सूरत में और डी मैसूर में। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना कहां पर स्थापित किया था? इसका आंसर क्या होगा? कहां किया था? इसका आंसर क्या होगा? ये सूरत में स्थापित किया था। किसने? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना है वो सूरत में स्थापित किया था। कब किया था? सूरत में 1608 में ये खोला गया था। इसकी इजाजत किस किसने दी थी? जो मुगल बादशाह है जहांगीर। पूछा जाता है कि किसकी अनुमति से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना कारखाना खोला था। तो ये जो बादशाह था, जो मुगल बादशाह कौन है? जहांगीर ने किसको अनुमति दी थी? कैप्टन विलियम हॉकिंस, जो इनके दरबार में आया था, को सूरत में कारखाना खोलने की अनुमति दी। तो विलियम हॉकिंस है, ये बा-, जो बादशाह है जहांगीर, इनके दरबार में आए थे और इनसे इन्होंने अनुमति ली थी सूरत में कारखाना खोलने की। तो ये देखिए 1608 में खोला गया था। कहाँ पे? सूरत में। किसने अनुमति दी थी? जहांगीर ने दी थी। और किसको दी थी? तो ये है कैप्टन विलियम हॉकिंस। ये तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है। सूरत में है, 1608 में है, जहांगीर है, विलियम हॉकिंस है। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हुए इस क्वेश्चन से, इसमें से यही क्वेश्चन बनते हैं जो आपके एग्जाम में आने के जिनके चांसेस हो। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
इसका आंसर बताइए। ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ये तो बहुत बार रिपीट भी हुआ एग्जाम में, तो इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन में दे रखा है कुरकुरे के पैकेट में कौन सी गैस भरी जाती है? जो कुरकुरे के पैकेट है उनके, उनमें है वो कौन सी गैस भरी जाती है जिससे कि कुरकुरे खराब नहीं होते हैं, टूटते नहीं है? तो इसका आंसर क्या होगा? कौन सी गैस भरी जाती है इन पैकेट्स में? तो ए है helium, B nitrogen, C oxygen और डी आर्गन। तो इनमें से कौन सी गैस है जो कुरकुरों के पैकेट में भरी जाती है? तो कौन सी होगी? आंसर जल्दी से कमेंट करके बताइए कौन सी है। इसका आंसर क्या होगा? कौन सी गैस है जो कुरकुरे के पैकेट में भरी जाती है? आंसर क्या है? जल्दी से आंसर कमेंट करके बताइए। तो इसका आंसर होगा नाइट्रोजन गैस। कौन सी भरी जाती है? नाइट्रोजन गैस जो है कुरकुरे के पैकेट में भरी जाती है। इसके अलावा नाइट्रोजन के और कौन कौन से उपयोग है या इसको कहाँ कहाँ यूज में लिया जाता है नाइट्रोजन को? तो देखिए इसको हवाई जहाज के टायरों में भी भरा जाता है। कहाँ पर? नाइट्रोजन को है हवाई जहाज के टायरों में भी यूज में लिया जाता है। इसके अलावा जो है वातावरण, वातावरण में जो निष्क्रिय वातावरण बनाने में, कहीं कहीं पे निष्क्रिय वातावरण बनाने के लिए भी नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा देखिए बिजली के बल्बों में नाइट्रोजन भरने से उनकी है जो जीवन अवधि बढ़ जाती है। कैसी, अ, क्या बढ़ जाती है? बिजली के बल्बों में या तो आर्गन भरी जाती है या फिर नाइट्रोजन भरी जाती है। नाइट्रोजन भरने से इनकी जीवन अवधि बढ़ जाती है। तो ये पॉइंट हुए नाइट्रोजन के यूज से क्या क्या इसके उपयोग है, ये क्वेश्चन पूछ लिया है। तो हवाई जहाज के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है ये भी पूछा जा सकता है। तो कौन सी भरी जाती है? नाइट्रोजन भरी जाती है। निष्क्रिय वातावरण बनाने के लिए कौन सी गैस का यूज किया जाता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो किसका उपयोग किया जाता है? नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन हम आपके सामने रोज लाते रहेंगे, क्लासों से जुड़िए। आपने अगर क्लास को लाइक नहीं किया है तो एक बार क्लास को लाइक भी कीजिए। तो देखिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या दे रखा है? वेदों में सबसे पुराना वेद कौन सा है? इजी क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी आंसर कमेंट कीजिए, सबका आंसर आना चाहिए। सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऑप्शन दे रखा है सामवेद, यजुर्वेद, ऋग्वेद और अथर्ववेद। तो इसमें से कौन सा वेद है जो सबसे पुराना वेद है? तो इसका आंसर क्या होगा? सबसे पुराना वेद कौन सा है? ये है ऋग्वेद। कौन सा है? ऋग्वेद जो है सबसे पुराना वेद है और इसमें किसके बारे में लिखा गया है या किसका उल्लेख किया गया है? तो ऋग्वेद में है ये कर्म कांडों का वर्णन किया गया है। किसका है? कर्म कांडों का जो वर्णन है वह कौन से वेद में है? ये ऋग्वेद में किया गया है।
देखिए इसके अलावा यजुर्वेद में है, किसका है? जो यज्ञ की विधियां, यज्ञ में यूज होने वाले मंत्र आदि का जो यूज है या जिसका उल्लेख है वो किसमें है? यजुर्वेद में। यज्ञ से संबंधित जो भी है उनका उल्लेख है ये यजुर्वेद में किया गया है। इसके अलावा जो दो बच जाते हैं, सामवेद है, इसमें किसका उल्लेख है? संगीत का है। किसका है? संगीत का है जो उल्लेख किया गया है सामवेद में, और इसको संगीत का आदि ग्रंथ भी कहा जाता है। सामवेद को है संगीत का आदि ग्रंथ भी कहा जाता है। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि संगीत का आदि ग्रंथ है वो किसको कहा जाता है? सामवेद को कहा जाता है। या संगीत से संबंधित जो वेद है कौन सा है? ये सामवेद है। यज्ञ की विधियों से संबंधित है वो यजुर्वेद है, और कर्म कांडों से संबंधित जो है ये ऋग्वेद है। इसके अलावा अथर्ववेद है। अथर्ववेद में किसका उल्लेख है? इसमें है तंत्र मंत्र जादू टोना या अंधविश्वास जितने भी है, पाखंड है, ये सब का उल्लेख इसमें है। किसमें है? अथर्ववेद में किसके बारे में है? जादू टोना तंत्र मंत्र और औषधियों का उल्लेख है, ये सब का उल्लेख अथर्ववेद में है। तो ये चारों वेद है, इन्हीं से क्वेश्चन ऐसे ही बनेंगे कि किसका, किस चीज के बारे में इनमें उल्लेख किया गया है। तो कौन-कौन से वेद में किस किस का उल्लेख है आप इनको देख लीजिए और आप इनको लिख लीजिए, इनके नोट्स बना लीजिए, साथ-साथ में आप इनको लिखते जाइए ताकि एग्जाम में इनको रिवाइज करने में आपको प्रॉब्लम नहीं आए। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो इन क्लासों से जुड़िए। देखिए पूरा डिटेल में एक्सप्लेन किया है, सारे पॉइंट अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो आप क्लासों से जुड़िए। अपने दोस्तों में भी इसको शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक लाइक, लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक कर दीजिए क्लास को। इसका आंसर बताइए, वॉलीबॉल के खेल में एक समय में प्रत्येक पक्ष के कितने खिलाड़ियों को फील्ड में खेलने की अनुमति होती है? तो वॉलीबॉल के खेल में कितने खिलाड़ियों को फील्ड में खेलने की अनुमति होती है? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन में दे रखा है ए में पांच, बी में छह, सी में सात और डी में आठ। तो कितने खिलाड़ियों को फील्ड में खेलने की अनुमति होती है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसमें जो है छह खिलाड़ियों को खेलने की अनुमति होती है। किसमें? वॉलीबॉल के खेल में प्रत्येक पक्ष में छह खिलाड़ियों को फील्ड में खेलने की अनुमति होती है। इसके अलावा देखिए वॉलीबॉल का जो कोर्ट है उसकी माप कितनी होती है, इनका माप भी आयाम भी पूछा जाता है एग्जाम में। तो आपको जितने भी खेल है उनमें कितने खिलाड़ी है कवर करवा रहे हैं हम एक एक करके, आधे से ज्यादा तो कवर कर लिए, एक दो बचा है उनको भी कवर कर लेंगे। आप क्लासों से जुड़िए, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम इसको देखिए वॉलीबॉल को पूरा डिटेल में बताएंगे आपको। तो वॉलीबॉल में है कितने खिलाड़ी होते हैं फील्ड पे? छह खिलाड़ी होते हैं। इसका माप कितना होता है? अठारह इंटू नौ मीटर का जो है इसका माप होता है।
यही माप पूछा जाएगा, अठारह इंटू नौ मीटर का इसका कोर्ट का माप होता है। और ये राष्ट्रीय खेल है, कौन से देश का है? ये श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल है। शब्दावली वगैरह भी हम आपके सामने लाएंगे और देखिए इनसे संबंधित जो भी ट्रॉफियां हैं खेलों की वो भी हम कवर करवाएंगे। एक एक करके सारे क्वेश्चन आपके सामने आ जाएंगे, तो आप क्लासों से जुड़िए और आपके एग्जाम से पहले पहले आपको सारी तैयारी करवा दी जाएगी, सारे क्वेश्चन आपको याद होंगे। तो बढ़ते हैं आगे की क्वेश्चन में, क्वेश्चन करते हैं, इसका आंसर बताइए जल्दी से। क्वेश्चन है, भारत के कितने राज्य बांग्लादेश की सीमा से लगते हैं? तो भारत के कितने राज्यों की सीमा है वो बांग्लादेश से लगी हुई है? तो इसका आंसर क्या होगा? या भारत के कितने राज्य हैं जो बांग्लादेश से सीमा साझा करते हैं? तो कौन-कौन से राज्य हैं जो बांग्लादेश से सीमा लगाए हुए हैं? ऐसे कोई सा भी क्वेश्चन आ जाए तो इसका आंसर बताइए, कितने राज्यों की सीमा है वो बांग्लादेश से लगती है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन देखिए, पांच राज्य है, छह है या सात है या आठ राज्य। कितने राज्य हैं जिनकी सीमा बांग्लादेश के साथ में लगती है? तो आंसर क्या होगा? क्या होगा इसका आंसर? जल्दी से कमेंट करके बताइए। कितने देशों की सीमा है वो बांग्लादेश के साथ में लगती है? आंसर होगा इसका पांच राज्य। कितने हैं? पांच राज्य हैं जिनकी सीमा है वो बांग्लादेश के साथ में लगती है। ये कौन कौन से हैं देखिए, असम हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा। ये पांच राज्य हैं जिनकी सीमा किससे लगती है? पश्चिम बांग्लादेश से लगती है। कौन कौन से देखिए, असम है, पश्चिम बंगाल है, मिजोरम है, मेघालय और त्रिपुरा है। ये पांच राज्यों की सीमा है वो बांग्लादेश से लगती है। और कितनी है इसकी सीमा देखिए, बांग्लादेश और भारत की कितनी है? चार हजार छियानवे किलोमीटर लंबी है। कितनी है ये सीमा? चार हजार छियानवे किलोमीटर जो है ये इतनी लंबी है सीमा रेखा साझा करते हैं। और इसको क्या बोलते हैं, कौन सी ये रेखा से अलग होते हैं? ये है रेड क्लिफ रेखा। कौन सी है? रेड क्लिफ रेखा है जो भारत को पाकिस्तान और बांग्लादेश देशों से अलग करती है। कौन सी रेखा है इनके बीच में? रेड क्लिफ रेखा है। बढ़ते हैं आगे की क्वेश्चन की ओर, इसका आंसर बताइए। लोक नृत्य से संबंधित क्वेश्चन है, तो क्या है क्वेश्चन में? कोली निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? तो आंसर बताइए जल्दी से, कोली है वह कौन से भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? तो कोली नृत्य है ये कहाँ पर किया जाने वाला नृत्य है? आंसर क्या होगा? ऑप्शन देखिए, A Tamil Nadu, B Maharashtra, C Paschim Bengal और डी झारखंड। तो इनमें से कौन से राज्य में कोली नृत्य किया जाता है? तो आंसर क्या होगा? ये महाराष्ट्र में किया जाने वाला एक लोक नृत्य है। कौन सा है? कोली लोक नृत्य है जो महाराष्ट्र का है।
लोक नृत्यों से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, तो आपको सारे राज्यों के सारे लोक नृत्य आपको याद करके जाने हैं। तो देखिए सारे राज्यों के लोक नृत्य हमने करवा दिए हैं, या आपकी जो भी नहीं हुआ है उनको क्वेश्चन में लाते रहेंगे। तो ये देखिए महाराष्ट्र के और कौन-कौन से लोक नृत्य हैं वो भी आप लिख लीजिए, इसका नोट्स बना लीजिए। जितने भी लोक नृत्य हैं, जितने भी राज्य हैं, उनका सबका एक साथ लिख लीजिए। तो आपको सारे राज्य जब एग्जाम हो तो सारा एक साथ में देख लेना कि कौन से राज्य के कौन से लोक नृत्य हैं। तो इसका क्या होगा, महाराष्ट्र के लोक नृत्य कौन से, लावणी है, वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। काला नृत्य है, कौन सा है, काला नृत्य है। और महाराष्ट्र में काला घोड़ा महोत्सव भी मनाया जाता है, तो ये काला नृत्य है, ये महाराष्ट्र का है। डिंडी नृत्य है, पोवाड़ा नृत्य है, धनगढ़ी गाजा नृत्य है। कौन सा है, धनगढ़ी गाजा नृत्य है। ये महाराष्ट्र के प्रमुख लोक नृत्य हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। लावणी इंपॉर्टेंट है, काला नृत्य है, कोली नृत्य है, डिंडी नृत्य है, पोवाड़ा और धनगढ़ी गाजा नृत्य है। तो ये महाराष्ट्र के इंपॉर्टेंट लोक नृत्य हुए, इन्हीं से आपके एग्जाम में क्वेश्चन में आपको जरूर देखने को मिलेगा। इसका आंसर बताइए, क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से आंसर बताइए। आवर्त सारणी से क्वेश्चन है तो आपको आवर्त सारणी भी याद करनी है। इसका आंसर क्या होगा, क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राज, किस तत्व की परमाणु संख्या 12 है? तो कौन से तत्व है जिसकी परमाणु संख्या 12 है? तो किसकी है? ऑप्शन में देखिए, ऑक्सीजन, हीलियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम। तो इनमें से किसकी परमाणु संख्या 12 है? क्या होगा आंसर, किसकी है? ये है मैग्नीशियम की। किसकी है? मैग्नीशियम की जो परमाणु संख्या है कितनी है? 12 है। और परमाणु द्रव्यमान क्या है इसका? 24.305 एंगस्ट्रॉम है। ये इससे इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ, यही परमाणु संख्या से ही क्वेश्चन बनेगा इसमें। आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन में दे रखा है, गणेश चतुर्थी हिंदू पंचांग के निम्नलिखित में से किस माह के चौथे दिन से शुरू होती है? तो गणेश चतुर्थी है कब से शुरू होती है? चतुर्थी से स्टार्ट होती है। कौन से महीने में ये मनाई जाती है या कौन से महीने में, हिंदू माह के कौन से महीने में ये चतुर्थी से स्टार्ट होती है? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन देखिए, ए भाद्रपद, बी माघ, सी कार्तिक और डी अश्विन। तो कौन सा महीना है जिसमें गणेश चतुर्थी स्टार्ट होती है? तो कब से होती है ये? भाद्रपद की चतुर्थी से। कब से गणेश चतुर्थी है? ये भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि से स्टार्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इसका आंसर बताइए।
क्वेश्चन पढ़िए और इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन में क्या दे रखा है? राष्ट्रीय आय लेखा क्या है? राष्ट्रीय आय लेखा एक निश्चित समय अवधि में, किसमें? एक निश्चित समय अवधि में देश की कौन सी गतिविधि के स्तर को मापने के लिए एक बही खाता प्रणाली है। तो ऑप्शन में है चिकित्सीय गतिविधि, बी है लोकतांत्रिक गतिविधि, सी है आर्थिक गतिविधि और डी है रासायनिक गतिविधि। तो ये जो राष्ट्रीय आय लेखा है वो जो निश्चित समय में किसी देश की कौन सी गतिविधि को, किसी कौन सी गतिविधि के स्तर को मापने के लिए एक बही खाता है। तो इसका आंसर क्या होगा? ये आर्थिक गतिविधि किसको है? आर्थिक गतिविधि के स्तर को नापने का एक बही खाता है। क्या होगा इसका आंसर? सी इसका आंसर है। देखिए, राष्ट्रीय आय लेखांकन के अंतर्गत एक वित्तीय वर्ष में किसी देश की अर्थव्यवस्था के कुल आय को मापा जाता है। तो ये इसका आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर बताइए। ये क्वेश्चन देखिए अनुच्छेद से संबंधित, ये क्वेश्चन तो आने ही है, अनुच्छेद सारे आपको याद करने हैं, अनुच्छेद से क्वेश्चन आने ही आने हैं। तो हम आगे एक दो दिन में आपको अनुच्छेद से संबंधित जो जितने भी देशों के स्रोत है वो सारे आपके सामने क्लास आएगी अलग से, तो देख लीजिए, आप हमारे चैनल से जुड़िए और ये क्लासें रोज देखा कीजिए। अब हमारे polity के टॉपिक स्टार्ट होने वाले हैं, तो आप क्लासों से जुड़िए। क्या है क्वेश्चन में देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है ये संघ की कार्यपालिका शक्ति से संबंधित है? तो कौन सा अनुच्छेद है जो संघ की कार्यपालिका शक्ति से संबंधित है? तो कौन सा है इनमें से? अनुच्छेद चौवालीस है या अनुच्छेद तिरपन है, अनुच्छेद बत्तीस है या अनुच्छेद इक्यावन ए है? ये सारे बताए हुए हैं, जो नहीं बताया हुआ है वो इस क्वेश्चन में है। क्या होगा इसका आंसर? कौन सा अनुच्छेद है जो संघ की कार्यपालिका शक्ति से संबंधित है? तो कौन सा है? ये है अनुच्छेद तिरपन। कौन सा है? अनुच्छेद तिरपन है, ये संघ की कार्यपालिका शक्ति से संबंधित है। इसके अलावा अनुच्छेद बत्तीस है, ये किससे संबंधित है? ये है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद बत्तीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार से ये संबंधित है। इसके अलावा अनुच्छेद चौवालीस किससे है? ये है समान, किसे है? समान नागरिक संहिता के बारे में है। वो कौन से अनुच्छेद में है? ये अनुच्छेद चौवालीस में। दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों से क्वेश्चन बनते हैं। आगे भी आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा आपके एग्जाम में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दोनों लिख लीजिए इनको, आपके एग्जाम में ये जरूर आएंगे।
बत्तीसवां तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में हर शिफ्ट में पूछा जाने वाला है, ये रिपीट भी होता है। एक एग्जाम में अगर ssc gd का आपका एग्जाम चलेगा तो उसमें से आपको दो तीन शिफ्ट में ये क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। अनुच्छेद बत्तीस है, ये किससे संबंधित है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार से संबंधित अनुच्छेद बत्तीस है। चवालीस है, ये समान नागरिक संहिता के बारे में है। किसमें है? अनुच्छेद चवालीस में किसका उल्लेख है? समान नागरिक संहिता का। इसके अलावा कौन सा बच गया? इक्यावन ए, वेरी इंपॉर्टेंट इक्यावन ए, इसको बहुत बार करवा दिया है। अनुच्छेद इक्यावन ए में किसका उल्लेख है? ये है मौलिक कर्तव्य। क्या है? मौलिक कर्तव्यों से संबंधित जो अनुच्छेद है वो है इक्यावन ए। इसका आंसर बताइए, डेट भी इंपॉर्टेंट है, डेट्स भी पूछी जाती है। तो इसका आंसर क्या होगा? विश्व तंबाकू निषेध दिवस कौन सा है? विश्व तंबाकू निषेध दिवस प्रत्येक वर्ष, प्रत्येक वर्ष है वो किस दिन मनाया जाता है? तो इसका आंसर क्या होगा? विश्व तंबाकू निषेध दिवस है कब मनाया जाता है? ए इकतीस मई को, बी पांच जून को, सी ग्यारह जुलाई को और डी एक मई को। तो इनमें से विश्व तंबाकू निषेध दिवस है ये इकतीस मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? इकतीस मई को मनाया जाता है। पांच जून को है वो कौन सा दिवस मनाया जाता है? ये मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। कौन सा है? विश्व पर्यावरण दिवस है, ये पांच जून को मनाया जाता है। ग्यारह जुलाई को कौन सा मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस। कौन सा है? विश्व जनसंख्या दिवस है, ये ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस पांच जून को मनाया जाता है। इसके अलावा एक मई इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस। कौन सा है? एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया जाता है। चारों इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा गया है, एसएससी सीजीएल के ये पूछे गए क्वेश्चन है। पांच जून को विश्व पर्यावरण दिवस, ग्यारह जुलाई विश्व जनसंख्या दिवस, एक मई अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस। तो आप इनको लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट्स। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इसका आंसर बताइए। क्या है क्वेश्चन, पढ़िए और आंसर बताइए। निम्नलिखित में से किसे सबसे शक्तिशाली चोल शासक माना जाता है? तो इनमें से सबसे शक्तिशाली चोल शासक है वो किसको माना जाता है? तो ये दक्षिण भारत का है, ये कौन सा है जो चोल शासक सबसे शक्तिशाली है? तो इनमें से कौन सा शासक है? तो जो चोल शासक कौन सा है? एक है राजेंद्र प्रथम, बी है राजा राज प्रथम, सी है दंती दुर्ग और डी है विजयालय। तो इनमें से कौन सा शासक है जो सबसे शक्तिशाली चोल शासक है? किसका पूछा गया है? चोल शासक जो सबसे शक्तिशाली था।
तो ये था राजा राज प्रथम। कौन था? राजा राज प्रथम था। ये देखिए, दक्षिण भारत और श्रीलंका के कुछ हिस्सों पर विजय प्राप्त करने के, करने और हिंद महासागर में चोल प्रभाव बढ़ाने के लिए जाना जाता है। किसके लिए? दक्षिण भारत में और श्रीलंका के कुछ हिस्सों पर इसने विजय प्राप्त की थी और हिंद महासागर में इसने चोल साम्राज्य के प्रभाव को बढ़ाया था, इसीलिए ये सबसे शक्तिशाली है, इसको जाना जाता है। और इसको किसकी उपाधि दी गई थी? ये राजा राज महान भी इसको कहा जाता है। तो कौन सी उपाधि से इसको सम्मानित किया गया? राजा राज महान की उपाधियों से इसको सम्मानित किया गया था। तो इसको किस नाम से जाना जाता है? राजा राज महान भी इसको कहा जाता है। कहाँ का है ये? दक्षिण भारत का है। इसने दक्षिण भारत और श्रीलंका के कुछ हिस्सों पर विजय प्राप्त की और महासागर है कौन सा? हिंद महासागर में चोल प्रभाव को बढ़ाने के लिए ये जाना जाता है। कौन सा है? राजा राज प्रथम जो है शक्तिशाली चोल शासक माना जाता है। तो ये आज की हमारी क्लास हुई। आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसको लाइक भी कीजिए। आप अपने रिव्यूज हैं वो लिख भी सकते हो कमेंट्स में कि आप हमें क्या इंप्रूव करने की जरूरत है या आपको कौन-कौन से टॉपिक करने हैं, current affairs के टॉपिक या ऐसे ये जीके जीएस के जो भी आपको टॉपिक चाहिए आप कमेंट करके बता सकते हो। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए टाटा।